हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज हम टॉपिक डिस्कस करने वाले, जैसा कि आप थंबनेल में देख सकते हैं, compound interest और simple interest. तो सबसे पहले हम टॉपिक की बात कर ले, compound interest और simple interest की बात करें तो आपका एक एग्जाम में इससे दो से तीन क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। और ये टॉपिक क्या होता है, अरिथमेटिक का अच्छा टॉपिक होता है। अरिथमेटिक में से इस टॉपिक से किसी भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछने की प्रोबेबिलिटी क्या होती है, ज्यादा होती है, क्योंकि compound interest सब लोग घबराते हैं, मतलब अधिकतर लोग घबराते हैं और उस चक्कर में क्या होता है कि उस टॉपिक को स्किप कर देते हैं। और इसीलिए एग्जामिनर इस चीज का फायदा उठा के इस टॉपिक से ही हमेशा अरिथमेटिक अगर बात करेंगे तो इस टॉपिक से वो क्वेश्चन पूछता ही पूछता है, उसका फिक्स है भाई। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, आज हम प्रैक्टिस करने वाले हैं compound interest simple interest की, जिसमें हम simple interest सीखेंगे, साथ में compound interest सीखेंगे और उसके जो कुछ क्वेश्चन होंगे आपके एग्जाम में आए हुए और एक्सपेक्टेड क्वेश्चन हम डिस्कस करने वाले हैं। तो सेशन में आगे बढ़ने से पहले अभी तक जितने लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ में घंटे की बेल आइकन को प्रेस कर देना। और अभी डेली बेसिस पे आपकी इंग्लिश की क्लासेस हो रही है, रीजनिंग क्लासेस हो रही है और मैथ्स की क्लासेस भी हो रही है और हम रिवीजन करवा रहे हैं। तो आपको I hope सभी क्लासेस अच्छी लग रही होगी। अगर आपका कोई भी सजेशन होगा तो आप क्या कर सकते हैं, वीडियो अपलोड होने के बाद कमेंट बॉक्स में आप दे सकते हैं कि हमें इस टॉपिक पर वीडियो चाहिए, तो हम सारे कमेंट पढ़ते हैं, तो जो भी आपका सजेशन होगा और अप्लीकेबल होगा तो हम उसे जरूर अप्लाई करेंगे। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं भाई। तो सबसे पहले हम टॉपिक का पूरा बेसिक समझेंगे कि बेसिक क्या होता है, simple interest क्या होता है, compound interest क्या होता है, इंटरेस्ट एक्चुअल में क्या होता है। ठीक है, और उसके बाद हम इसके क्वेश्चन प्रैक्टिस करने वाले हैं। तो आपको करना क्या है, आपको सिर्फ इतना काम करना है कि फुल एनर्जी के साथ बैठ जाना है और पेन और पेपर लेकर बैठ जाना है और साथ में वीडियो के साथ में जब भी क्वेश्चन आएगा वीडियो को पॉज कीजिएगा, क्वेश्चन खुद सॉल्व कीजिएगा, उसके बाद ही मेरा एक्सप्लेनेशन देखना है, जिससे कि आपको क्या हो, ज्यादा से ज्यादा फायदा हो सके। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं गाइस। तो आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे भाई इंटरेस्ट होता क्या है। इंटरेस्ट हिंदी में मतलब इसका क्या होता है, इसका मतलब होता है ब्याज। ठीक है, ब्याज। ठीक है, तो देखो ब्याज क्या होता है। तो अगर हम ब्याज की बात करेंगे, जैसे आपने किसी, आपको पैसे की जरूरत पड़ी है, आपने अपने किसी फ्रेंड से पैसे उधार लिए। ठीक है, आपका फ्रेंड आपसे पूछता है कि भाई आप पैसे आप कितने दिन में लौटाओगे, तो आपने कहा कि एक साल में लौटाएंगे, हो सकता है कोई लोग दो साल में लौटाएंगे। तो अब फ्रेंड क्या बोलेगा कि भाई अगर आप दो साल में पैसे लौटाएगा तो इसमें मुझे कुछ एक्स्ट्रा रुपए चाहिए। क्या चाहिए, जो रुपए उसने दिया है वो तो चाहिए ही चाहिए, बट उसके साथ में क्या चाहिए, एक्स्ट्रा रुपए चाहिए, जो क्या होगी उसकी फीस होगी। क्या होगी, फीस, है ना। फीस यानी कि अगर फीस कहे या फिर एक्स्ट्रा रुपए कहे, ठीक है, तो ये जो फीस मिलती है एक्स्ट्रा में, ज्यादा रुपए जो मिलते हैं या एक्स्ट्रा फीस मिलती है, यही क्या होता है आपका इंटरेस्ट होता है। यही क्या होता है, इंटरेस्ट। अब बात आती है कि फीस कितनी मिलेगी, तो वो डिपेंड करेगा, वो डिपेंड करता है तीन फैक्टर पर। फीस यानी इंटरेस्ट, फीस यानी क्या हो जाएगा, ये इंटरेस्ट हो जाएगा। अब ये डिपेंड करेगा किस पे, तो तीन फैक्टर पर डिपेंड करता है। तीन फैक्टर कौन कौन से, तो पहला होता है प्रिंसिपल। अगर हम compound interest और simple interest की लैंग्वेज में बात करें, प्रिंसिपल। दूसरा क्या होता है, तो दूसरा होता है रेट, है ना, अभी हिंदी में बताऊंगा।
और तीसरा क्या होता है, टाइम। इस फैक्टर पर डिपेंड करता है कितना इंटरेस्ट मिलेगा या फिर कितना ब्याज मिलेगा, ठीक है, इन फैक्टर पर डिपेंड करता है। अगर हम प्रिंसिपल की बात करेंगे तो अगर हम प्रिंसिपल जितना रखेंगे उतना ज्यादा इंटरेस्ट मिलेगा। रेट ऑफ इंटरेस्ट डिपेंड करेगा फीस पर, है ना, कि भाई एक साल में कितने रुपए चाहिए। अगर बोला उसने कि आपने सौ रुपए लिए और वो बोल रहा है कि मुझे एक साल बाद एक सौ दस रुपए चाहिए, कितने चाहिए वापस, एक सौ दस रुपए चाहिए। अब जितने रुपए लिया है वो तो चाहिए ही चाहिए, एक्स्ट्रा कितना चाहिए, दस, मतलब सौ रुपए पे दस, यानी जो रेट ऑफ इंटरेस्ट हो जाएगा, यानी दर हो जाएगी, वो कितनी हो जाएगी, दस परसेंट। कितनी हो जाएगी, दस परसेंट, ठीक है। अब प्रिंसिपल यानी हिंदी में हो जाता है ये मूलधन, ठीक है, मूलधन होता है। अगर टाइम की बात करेंगे तो जितने टाइम के लिए लेंगे उतना ज्यादा इंटरेस्ट मिलेगा। अगर मान लो दस परसेंट रेट पर आपने ब्याज क्या लिया है, पैसे लिए हैं, तो एक साल में दस परसेंट, दो साल में कितना हो जाएगा, दो साल में बीस परसेंट हो जाएगा, तीन साल में कितना हो जाएगा, तीन साल में तीस परसेंट हो जाएगा, ठीक है। तो डिपेंड करेगा किस पे, तीन साल, ठीक है। तो ये जो इंटरेस्ट होता है वो डिपेंड करता है एक तो प्रिंसिपल पे, रेट ऑफ इंटरेस्ट पे और किस पे, टाइम पे, जितना होगा उस पर डिपेंड करेगा, ठीक। अगर हम simple interest की बात करेंगे तो simple interest क्या होता है, देखो भाई एक साल में दस परसेंट, तीन साल में कितना हो जाएगा, तीस परसेंट। तो simple interest होता है, तो simple interest आता है सीधा डायरेक्ट करेंगे rate of interest into time से, कि भाई जितना रेट ऑफ इंटरेस्ट उतना और जितना टाइम होगा उसका गुना कर लो। रेट ऑफ इंटरेस्ट है कितना, दस परसेंट, टाइम है कितना, तीन साल, यानी जो इंटरेस्ट मिलेगा वो कितना मिलेगा आपको, तीस परसेंट मिलेगा। कितना मिलेगा, तीस परसेंट। आ गई बात समझ में सभी को? तो I hope सभी को सारी चीजें समझ में आ गई होगी। तो simple interest से हम ब्याज कैसे निकालेंगे, सिंपल है, rate of interest into time से निकालेंगे, ठीक। तो ये simple interest आपको समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं हम compound interest की, ठीक है, compound interest की बात कर लेते हैं। तो ध्यान से समझना है, ठीक है, और सेशन को लाइक करके शेयर भी कर देना सभी को भाई, ठीक है। आपको एफर्ट्स हमारे अच्छे लग रहे हैं, है ना, और भी हम जीएस की क्लासेस के लिए भी प्लान कर रहे हैं, तो आपका जितना इंटरेस्ट रहेगा, आप जितना शेयर करेंगे, जितना लाइक करेंगे, उसके हिसाब से हम जीएस की क्लासेस भी जल्द ही स्टार्ट करने वाले हैं। चलिए अब बात करेंगे compound interest की। compound interest क्या होता है, simple interest नाम से ही होता है सिंपल, मतलब हर साल क्या होगा, सेम होगा। एक साल दस परसेंट मिलेगा तो अगले साल क्या मिलेगा, दस परसेंट। अब जैसे मान लीजिए दो हजार रुपए है या कोई भी वैल्यू है, ठीक है, प्रिंसिपल है, ठीक है। पहले हमने क्या किया, प्रिंसिपल है, इस पे हमने दस परसेंट बढ़ाया, ठीक है, दस परसेंट बढ़ाया तो ये बढ़कर कितना हो जाएगा, एक सौ दस परसेंट। अब अगले साल जो इंटरेस्ट मिलेगा, तो अगले साल जो इंटरेस्ट मिलेगा ये प्रिंसिपल पर नहीं मिलेगा, किस में मिलेगा, एक साल में जो वैल्यू बढ़ चुकी है, जो अमाउंट आ चुका है उस पर लगेगा, ठीक है। इसका फिर से दस परसेंट बढ़ेगा, फिर ये वैल्यू बड़ी हो जाएगी, फिर से इसका दस परसेंट बढ़ लगेगा, फिर से ये वैल्यू क्या हो जाएगी, बड़ी हो जाएगी, ठीक है। तो ऐसा ही होता है क्या कि जब भी हम compound interest की बात करते हैं, simple interest में तो सीधा है कि दो हजार पर हमेशा दस परसेंट लगेगा, मगर compound interest में ऐसा नहीं होता है। पहले साल जो लगा, जो अमाउंट आएगा उसका दस परसेंट, इस पे लगेगा दस परसेंट, फिर इसका दस परसेंट मिलेगा, फिर इस पे दस परसेंट लगेगा, ठीक है, फिर जो भी आएगा अगले साल फिर इस पे दस परसेंट लगेगा। तो इस तरीके से compound interest क्या होता है, इंटरेस्ट पर इंटरेस्ट लगता है, ठीक है। तो compound interest भी इजी है। अब इसका निकालने का तरीका क्या है, ध्यान से समझ लीजिए।
डायरेक्ट। अब सबसे पहले अमाउंट को समझना है भाई, अमाउंट क्या होता है। अमाउंट ये होता है, अमाउंट होता है जिसमें हम पैसे लेते हैं, वो तो हमें पैसे वापस करेगा ही करेगा, यानी वो क्या होता है प्रिंसिपल, और जो एक्स्ट्रा मिलेगा वो क्या हो जाएगा इंटरेस्ट होता है, वो क्या होता है इंटरेस्ट। तो अमाउंट मतलब कि हिंदी में होता है ये मिश्रधन। मिश्रधन किसके बराबर होता है, तो मूलधन प्लस ब्याज के बराबर होता है। किसके बराबर होता है, मूलधन प्लस ब्याज के बराबर होता है। ठीक है, आ रही बात सभी को समझ में? ठीक है, चलो बिल्कुल इजी मेथड से हम चल रहे हैं और सारी चीजें मैं आपको एक एक चीज एक्सप्लेन कर रहा हूं ताकि आपको सारी चीजें समझ में आ जाए। अब आगे देखते हैं, अमाउंट हो गया, प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट होता है। अगर हम बात करेंगे कि कैसे निकालेंगे तो इसके तरीके समझ लेते हैं कि अगर हमें compound interest निकालना है तो हम उसे कैसे निकालेंगे। देखो प्रिंसिपल कितना है, तो प्रिंसिपल है 2000, कितना है 2000, ठीक है। रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है 10%। अब इसकी फ्रैक्शन वैल्यू जो होती है वो 1/10 होती है। कितनी होती है, 1/10। तो 10 पर 1 का ब्याज यानी कितना हो जाएगा 11/10, ठीक है। तो बस एक साल के लिए 11/10 कर दिया, अगर दो साल है तो फिर से 11/10 कर देंगे, तीन साल है तो तीन बार 11/10 से गुणा करना पड़ेगा। अब इसे सॉल्व करने पर क्या आएगा, अमाउंट आएगा। क्या आएगा, अमाउंट, जिसमें प्रिंसिपल भी जुड़ा होगा और क्या जुड़ा होगा, इंटरेस्ट। और अमाउंट में से हम इंटरेस्ट माइनस, सॉरी अमाउंट में से हम प्रिंसिपल माइनस करेंगे। क्या माइनस करेंगे, प्रिंसिपल। तो क्या बचेगा आपका, तो इंटरेस्ट आएगा। क्या आएगा, इंटरेस्ट आ जाएगा। क्या आएगा, इंटरेस्ट, ठीक है। तो देखो ध्यान से समझना है। तो ये कितना हो जाएगा, 1 2 3 से 3 जीरो कट जाएंगे, ठीक है। ये कितना होता है, 11 का क्यूब 13 31 इंटू दो, ठीक है। तो तेरह इकतीस इंटू दो होता है, इसको मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आ जाएगा आपका, तो इसको मल्टीप्लाई करने पर आ जाएगा आपका अमाउंट आ जाएगा। और इसमें से आप 2000 माइनस कर दोगे, 2000 माइनस कर दोगे तो क्या आ जाएगा आपका, प्रिंसिपल आ जाएगा, ठीक है। क्या आ जाएगा, प्रिंसिपल। अब ये एक ही तरीका नहीं है इसे निकालने का, दूसरा तरीका क्या है, तो देखो ध्यान समझना, और जिसको स्क्रीनशॉट लेना है स्क्रीनशॉट भी लेते हुए चलना भाई सेशन में। अगर दूसरे तरीके की बात करें तो दूसरा तरीका डायरेक्ट फ्रैक्शन वैल्यू वाला। हमें पता है कि वैल्यू कितनी होती है, 11/10 हो रही है, तो 11/10, ठीक है। एक साल के लिए 11/10, दो साल के लिए 11/10, तीन साल के लिए हो गया। अब देखो ध्यान से, ऊपर वाला डिनोट करता है अमाउंट को, नीचे वाला डिनोट करता है प्रिंसिपल को, तो कितना हो जाएगा तेरह इकतीस, ठीक है, अपॉन ये कितना हो जाएगा 1000। ये अमाउंट है, ये प्रिंसिपल है, और अमाउंट में से अगर हम प्रिंसिपल को घटा दे, यानी किसको घटा दे, 1000 को, तो सीधा आपका रेशो में कितना आ जाएगा, रेशो में आ जाएगा 331। रेशो में क्या आ जाएगा, 331 आ जाएगा। क्या आ जाएगा 331, तो आपका compound interest आ जाएगा। क्या आ जाएगा, compound interest, ठीक है। तो आई होप सभी को सारी चीजें यहाँ तक समझ में आ गई होगी। अच्छा पीछे वाला दिख नहीं रहा होगा आपको, अच्छा अच्छा ठीक है ठीक है, एक सेकेंड देख लेते हैं, इसको मैं फिर से बता देता हूँ, नीचे वाला दिख नहीं रहा होगा। चलिए इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, तो मैं इसको इरेज कर रहा हूँ ताकि दूसरी चीजें मैं आपको बता सकूँ।
तो हमारा क्या चल रहा था, compound interest चल रहा था ना, compound interest. Compound interest direct अगर दस परसेंट रेट और टाइम कितना हो, तीन साल हो, तो फ्रैक्शन में कैसे निकालेंगे इसकी जो रेशियो में एक बटे दस यानी अमाउंट और प्रिंसिपल का जो रेशियो हो जाएगा कितना हो जाएगा, ग्यारह बटे दस होगा। एक साल के लिए ग्यारह बटे दस, तीन साल तक करना है तो तीन साल तक कितना हो जाएगा, ग्यारह बटे दस इंटू ग्यारह बटे दस इंटू कितना हो जाएगा, ग्यारह बटे दस हो जाएगा। कितना हो जाएगा, तेरह इकतीस बटे एक हजार। ये तो ऊपर वाला हो गया क्या आपका अमाउंट, नीचे वाला क्या हो गया आपका प्रिंसिपल, और अमाउंट में से हम प्रिंसिपल माइनस कर देंगे तो क्या आ जाएगा, तो आ जाएगा compound interest आएगा। क्या आएगा, compound interest, ठीक है, क्योंकि अमाउंट माइनस प्रिंसिपल क्या होगा, compound interest. तो कितना हो जाएगा, compound interest आ जाएगा तीन सौ इकतीस। कितना आ जाएगा, तीन सौ इकतीस आ जाएगा, ठीक है। तो I hope सभी को सारी चीजें समझ में आ रही होगी। समझ में आ रही है, समझ में आ रही कि नहीं आ रही है ना, सेशन में एंड में बताना है आप लोगों को, ठीक। अब इसका दूसरा मेथड भी है। दूसरा मेथड क्या है, दूसरा मेथड है आपका फॉर्मूले वाला, ठीक है, परसेंटेज से जिसमें डील करते हैं, तो जिसमें हम फॉर्मूला लगाते हैं कौन सा वाला, ये A plus B plus A into B upon hundred, ये वाला फॉर्मूला लगाते हैं। अब देखो ध्यान से समझना है कैसे लगाएंगे, पहले दस परसेंट पे लगा लो, दस परसेंट प्लस दस परसेंट है ना, प्लस दस इंटू दस परसेंट अपॉन सौ, दो साल की बात होगी तो कितना हो जाएगा, ये बीस और एक कितना हो जाएगा, इक्कीस परसेंट, ठीक है। मगर हमें तो तीन साल का बताना है, फिर से दस परसेंट जोड़ लो इसमें, तो इधर लिख लेते हैं इक्कीस प्लस दस प्लस इक्कीस इंटू दस, ठीक है, कितना हो जाएगा, जीरो से जीरो आ जाएगा और ये टू पॉइंट वन आ जाएगा, और ये कितना हो जाएगा, ये हो गया इकतीस प्लस दो दशमलव एक, यानी कितना हो जाएगा तैंतीस दशमलव एक। ये परसेंटेज में आ गया, सीधा डायरेक्ट, सीधा डायरेक्ट कितना आ गया परसेंटेज में, compound interest तीन सौ इकतीस आ गया। तो मैंने सारे मेथड बता दिए आपको, ये हमने रेशियो वाला भी कर लिया है, इसके पहले अमाउंट वाला भी कर लिया है, और ये आपका परसेंटेज वाला मेथड भी हमने कर लिया है। तो इससे क्या आता है आपका compound interest आता है। तो I hope आपको तीनों मेथड क्लियर हो गए होंगे, ठीक है। क्या करना है, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना है और सारी चीजें अच्छे से आपको कॉपी में नोट कर लेना भाई, ठीक है। आज प्रैक्टिस क्वेश्चन है तो प्रैक्टिस क्वेश्चन हम अच्छे से करने वाले हैं, ठीक है। चलिए तो अब चलते हैं आज के क्वेश्चंस पे। और कुछ चीजें रह गई, हाँ और कुछ चीजें रह गई, एक चीज और बता देता हूं मैं, एक कॉन्सेप्ट और रह गया हमारा, दो हज़ार और रेट ऑफ इंटरेस्ट ले लिया हमने, जिससे बीस परसेंट ले लिया और टाइम कितना ले लिया, तीन साल। अगर आपसे एग्जामिनर बोलता है compound interest किससे, छह माही यानी सिक्स मंथली बोलता है, सिक्स मंथली हाफ ईयरली बोलता है, हाफ ईयरली बोलता है या छह माही बोलता है, तो छह माही में एक चीज ध्यान रखना, जो रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है वो एक साल का होता है, पर ईयर होता है, एक साल का कितना, बीस परसेंट। तो अगर एक साल का बीस परसेंट होता है तो हमें छह महीने का निकालना है, तो एक साल का आधा कितना होगा, छह महीने, तो दस परसेंट का हाफ कितना होगा, छह महीने होंगे। कितने होंगे, छह महीने होंगे, ठीक है। अब देखो इसको one and one and half year कर लो, तो छह महीने का कितना, दस परसेंट हो गया। अब देखो ध्यान से समझना चीज को, कि अगर छह महीने, टाइम कितना है, डेढ़ साल तक है, तो जो compound interest मिलेगा छह महीने छह महीने में मिलेगा। तो अब देखो डेढ़ साल तक छह महीने कितनी बार हो जाएंगे, तीन बार। तो आपको दस दस परसेंट कितनी बार लेना है, तीन बार लेना है। कितने बार लेना है, तीन बार। क्यों? क्योंकि टाइम है डेढ़ साल है, यानी कि वन एंड हाफ ईयर है, और आपको क्या काउंट करना है, सिक्स मंथली काउंट करना है। क्या करना है, सिक्स मंथली काउंट करना है, ठीक है, सिक्स मंथली काउंट करना इस वजह से, ठीक। अगर आपसे तिमाही बोलता है क्वार्टरली, क्वार्टरली देख लो तीन महीने, तो देखो तीन महीने एक साल में कितनी बार आएंगे, चार बार, तो चार से डिवाइड कर दो बीस परसेंट को कितना आ जाएगा, पांच परसेंट। अगर ऐसा नहीं करना है तो क्या कर सकते हैं, देखो एक साल का हाफ कितना होगा, छह महीने, और बीस परसेंट का हाफ कितना हो गया, दस परसेंट, और छह महीने का हाफ कितना हो जाएगा, तीन महीने, और दस का हाफ कितना हो जाएगा, पांच परसेंट, ठीक है। अब देखना जो भी टाइम है उसमें तीन महीने कितनी बार आ रहा है, तो अगर हम डेढ़ साल की बात करेंगे अठारह महीने, और अठारह महीने में तीन महीने कितनी बार आएंगे, छह बार, यानी कि जो आपका टाइम पीरियड हो जाएगा कितने साल के बराबर हो जाएगा, छह बार आपको पांच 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 परसेंट क्या करना है, आपको काउंट करना है, ठीक है। और काउंट करने का तरीका हमने बता ही दिया है। अगर छह महीने काउंट करेंगे तो ग्यारह बटे दस इंटू ग्यारह बटे दस इंटू ग्यारह बटे दस हो जाएगा, ठीक है। कितना हो जाएगा, तेरह इकतीस बटे एक हजार, और तेरह इकतीस में से एक हजार को माइनस करोगे compound interest आ जाएगा। पांच परसेंट के लिए फ्रैक्शन वैल्यू कितनी हो जाएगी, इक्कीस बटे बीस, इक्कीस बटे बीस और इक्कीस बटे बीस, ठीक है। तो इस तरीके से आपको सारी चीजें करनी है, ठीक है ना। बताओ सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया है, सारा कॉन्सेप्ट हमने क्लियर कर दिया है। अब हम करेंगे क्वेश्चन प्रैक्टिस और उसके साथ में जो भी कॉन्सेप्ट बनेंगे सारे हम क्वेश्चन डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। चलिए चलिए भाई आगे चलते हैं। स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी से, इसका ले लिया है। चलिए अब चलते हैं हमारे पास क्वेश्चन पे। क्वेश्चन आ गया है, वीडियो को पॉज कीजिए, क्वेश्चन को खुद सॉल्व कीजिए और उसके बाद मेरा एक्सप्लेनेशन देखिए कि एक्सप्लेनेशन क्या होगा। जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा फटाफट। चलिए देख लेते हैं क्वेश्चन में क्या करना है हमें। क्वेश्चन में बोला है कि सोलह सौ रुपए की धनराशि दो वर्षों में, है ना, कितना है, दो वर्षों, अच्छा इसका कलर चेंज करते हैं एक सेकेंड, कलर येलो कर लेते हैं, ठीक है। दो वर्षों और तीन महीनों में दो सौ बावन रुपए का साधारण ब्याज देती है, तो प्रतिवर्ष ब्याज की दर ज्ञात कीजिए। तो देखो ध्यान से, सोलह सौ रुपए है, सोलह सौ दो वर्ष और तीन महीने में, तो देखो दो टू ईयर और थ्री मंथ्स, यानी कि इसको किस में चेंज कर लो, टू ईयर थ्री मंथ्स, और इसको साल में चेंज करेंगे, किससे डिवाइड करेंगे, बारह से। क्यों डिवाइड करेंगे, क्योंकि देखो एक साल में बारह महीने होते हैं, यानी कितना हो जाएगा ये वन बाई फोर्थ हो जाएगा, ठीक है। तो चार दूनी आठ, आठ और एक नौ, यानी कितना हो जाएगा नौ बटे चार साल। फ्रैक्शन में चेंज कर दिया, नौ बटे चार साल की जो ब्याज मिला है कितना मिला है, दो सौ बावन। अब हमें ब्याज दर निकालना है। ब्याज दर आपको पता है कि प्रतिवर्ष ब्याज की दर होती है, दर क्या होती है, प्रतिवर्ष ब्याज की दर होती है। तो देखो ध्यान से, तो नौ से डिवाइड कर देंगे इसको, नौ से कटेगा दो बार और बहत्तर हो जाएगा, नौ अठी बहत्तर, ठीक है। एक साल का ब्याज निकाल लो, एक साल में ब्याज कितना मिला, तो अट्ठाईस इंटू चार यानी कितना हो जाएगा, पच्चीस का चार गुना और तीन का चार गुना एक सौ बारह, एक सौ बारह आ जाएगा।
तो एक साल का ब्याज कितना मिलेगा, 112। अब आपको पता है कि ब्याज दर प्रति वर्ष ही निकाली जाती है, मतलब एक साल में जितना ब्याज मिलेगा वही रेट ऑफ इंटरेस्ट के हिसाब बराबर होगा, है ना। अब जो 112 है उसे हमें कंपेयर करना है किससे, प्रिंसिपल से। जब भी रेट ऑफ इंटरेस्ट निकालना होता है इंटरेस्ट अपॉन प्रिंसिपल इंटू 100 करते हैं, ठीक है। इंटरेस्ट कितना है 112, प्रिंसिपल कितना है 1600 इंटू हंड्रेड, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, 16 से कितनी बार कटेगा ये 7 बार, यानी कितने परसेंट हो जाएगा 7%। तो आपका जो राइट आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, option number C is the right answer, ठीक है। आगे बात समझ में सभी को कर सकते हैं बिल्कुल। अगर ऐसा नहीं करना था तो देखो 1600 है, 1600 का एक परसेंट कितना होगा 16, और 112 मिला है, ये कितने परसेंट के बराबर है, तो 112 को 16 से डिवाइड करेंगे, एक परसेंट की वैल्यू कितने परसेंट आ जाएगा 7%। ऐसे भी कर सकते थे डायरेक्ट। ये आपकी नॉलेज पे डिपेंड करेगा कि आपको परसेंटेज की कितनी नॉलेज है, आपको परसेंटेज की और रेशो की कितनी नॉलेज है, उसके हिसाब से होगा। अब देखो एग्जाम में इतनी सारी चीज़ें करने की जरूरत नहीं होती है, बट मुझे तो आपको एक्सप्लेन करना है ताकि आपको सारी चीज़ें अच्छे से दिमाग में घुस जाए, ठीक है। आपको करना क्या है, इसमें जितने स्टेप कम हो सकते हैं उतने स्टेप आपको क्या करना है, कम करना है। क्या करना है, कम करना है, ठीक। चलिए अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे आज के। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन अच्छा है, क्वेश्चन बड़ा देख के घबराना नहीं है, क्वेश्चन को पढ़ो ध्यान से और बताओ इसका आंसर क्या होगा, ठीक है। चलिए हम क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं। नितिन ने कुछ पैसे तीन वर्षों के लिए छह परसेंट पर उधार लिए, ठीक है। तो भाई तीन महीनों के लिए, तीन वर्षों के लिए छह परसेंट कितने, तीन साल के लिए लिए, तो एक साल में छह परसेंट, तो तीन साल में कितना होगा अठारह परसेंट। फिर अगले पांच वर्षों के लिए नौ परसेंट से, तो अगले पांच साल के लिए नौ परसेंट, यानी एक साल का कितना होगा नौ, तो पांच साल का कितना हो जाएगा पैंतालीस। आगे देख लेते हैं। और आठ वर्ष से अधिक की अवधि के लिए तेरह परसेंट, ठीक है। तो तीन साल ये हो गए, पांच साल ये हो गए आठ परसेंट, आठ पर आठ साल से ज्यादा कितना तेरह परसेंट, ठीक है, तेरह परसेंट हो गया। अब देखते हैं कितने साल के लिए है टोटल इन्वेस्टमेंट, तेरह परसेंट प्रति वर्ष से उधार लिया, यदि ग्यारह वर्षों, अब देखो तीन साल यहाँ हो गए, पांच साल यहाँ हो गए, टोटल कितने साल हो गए आठ साल। अब कितने बचे तीन साल, तो ये कितने साल के रहेगा तीन साल के लिए इन्वेस्टमेंट, ठीक, कितना रहेगा तीन साल के अंत में उसके द्वारा उसे कुल ब्याज कितना मिलता है, तो कुल ब्याज में उसे मिलता है एक हजार आठ हजार एक सौ साठ, नहीं मिलता है। तो पूछता है उसके द्वारा उधार ली गई राशि, तो उधार ली गई राशि का मतलब है प्रिंसिपल, आपको निकालना क्या है प्रिंसिपल निकालना। तो देखो भाई ये कितना हो जाएगा अठारह परसेंट, ये कितना हो जाएगा पैंतालीस परसेंट, और ये कितना हो जाएगा आपका तो थर्टी नाइन परसेंट। तो कितना हो जाएगा आठ और पाँच, आठ और पाँच तेरह, तेरह और नौ बाईस हो जाएगा, दो आ गया, ठीक है, तीन और चार सात और आठ और दो दस, एक सौ दो परसेंट। एक सौ दो परसेंट की जो वैल्यू है वो आठ हज़ार एक सौ साठ है, मतलब ब्याज कितना मिला आठ हज़ार एक सौ साठ। प्रिंसिपल हमेशा अपने आप में हंड्रेड परसेंट होगा, कितना होगा हंड्रेड परसेंट। तो बस, तो ये इसका कितने गुना है, इसका आठ गुना है, एक और क्या लगा देंगे एक जीरो लगा देंगे, तो आठ और एक जीरो, ठीक है, जीरो भी था, आठ गुना है आठ सौ सोलह। हमें निकालना है प्रिंसिपल यानी कि हंड्रेड परसेंट की वैल्यू, क्या निकालना है हंड्रेड परसेंट की वैल्यू निकालना है। तो हंड्रेड परसेंट कितना हो जाएगा, तो हंड्रेड परसेंट हो जाएगा एट थाउजेंड। क्या हो जाएगा भाई, एट थाउजेंड हो जाएगा। आगे बात समझ में सभी को, बताओ क्लियर है? चलो क्लियर हो गया सभी को। स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी से, इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे तो फिर हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक है ना भाई। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा फटाफट। वीडियो को पॉज करके आंसर करना है आप लोगों को। और होमवर्क वाले क्वेश्चन का आंसर कल आशा ने दिया था, देखो होमवर्क वाले क्वेश्चन आपको सॉल्व करने हैं, है ना, उसका आंसर बताना है। जो भी आंसर करेगा मैं उसका डेली स्क्रीनशॉट लेके आया करूंगा, ठीक है। होमवर्क वाले क्वेश्चन को आपको आंसर करना है। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, एक धनराशि साधारण ब्याज पर उसी धनराशि का नौ बटे पच्चीसवां भाग है, यदि ब्याज यदि वर्षों की संख्या ब्याज दर प्रतिशत के बराबर है तो प्रति वर्ष की दर क्या है, प्रति वर्ष की दर क्या है। एक धनराशि साधारण ब्याज पर, देखो simple interest आपको पता है कैसे आता है, तो ये आता है rate of interest into time से, स्टार्टिंग में ही बताया था। अब धनराशि का जो ब्याज है वो नौ बटे पच्चीसवां हिस्सा है। अब धनराशि हमें पता है क्या, नहीं पता, तो आप बोलोगे हम कितना अज्यूम करेंगे, हंड्रेड परसेंट अज्यूम करेंगे। बिल्कुल सही बोला आप लोगों ने। नौ बटे पच्चीस हो गया, गुणा करेंगे तो क्या मिलेगा हमें, simple interest परसेंटेज में मिलेगा, मगर पच्चीस से घटेगा कितनी बार, ये चार बार, नौ चौथे कितना हो जाएगा छत्तीस, छत्तीस परसेंट आएगा, ठीक है आ गया। अब क्या हो गया है, यदि वर्षों की संख्या वार्षिक दर प्रतिशत के बराबर है, तो मतलब कि रेट ऑफ इंटरेस्ट और टाइम क्या है, दोनों बराबर है, तो इसको ऐसी दो वैल्यू में ब्रेक करना है जिसका गुणा करने पर छत्तीस आए और दोनों क्या हो, बराबर हो। तो आप कहेंगे भाई गुरुजी छह होगा और क्या होगा, छह होगा, तो छह परसेंट क्या हो जाएगा आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट, और टाइम भी कितना हो जाएगा आपका छह साल, ठीक है। हमसे पूछा क्या एग्जामिनर ने, हमसे पूछा है दर, यानी कि छह परसेंट, यानी कि इसका जो राइट आंसर होगा क्या हो जाएगा, छह परसेंट इसका राइट आंसर होगा। अगली ना बात समझ में सभी को क्लियर है? थम्स अप करके बता दो जल्दी से, जल्दी से लाइक बटन पे थम्स अप कर दो। चलो बढ़िया है, शानदार। चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन लिए हैं मैंने आज, जिससे आपका जो एकदम एक्चुअल में एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे ऐसे ना तो आपको एकदम बहुत ज़्यादा हाई लेवल करना है, ना तो आपको एकदम बेसिक लेवल करना है, आपको वही क्वेश्चन करने हैं जो आपके एग्जाम में आते हैं या आने वाले हैं, एक्सपेक्टेड है, ठीक है। चलिए अब चल लेते हैं। ये क्वेश्चन भी पिछले क्वेश्चन जैसा ही है, बताइए इसका आंसर क्या होगा, देख लेते हैं क्या होगा। एक धनराशि पर साधारण ब्याज मूलधन का एक बटे नौ है, मूलधन होगा हंड्रेड परसेंट, इसका एक बटे नौ क्या हो जाएगा, simple interest होगा। तो देख लो भाई कितना हो जाएगा, हंड्रेड अपॉन नाइन, यानी कितना हो जाएगा, ये हो गया simple interest. अब बोला क्या है, वर्षों की संख्या प्रतिवर्ष दर बराबर है। अभी मैंने बताया था, फिर से बता देता हूं आपको कि simple interest क्या होता है, तो वो होता है rate of interest into time होता है। क्या होता है, rate of interest into time होता है। तो बस, और दोनों क्या है, दोनों बराबर है, तो बराबर रख लो भाई। तो बराबर रखने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसका स्क्वायर रूट कर दो, स्क्वायर रूट कर दो, क्या कर दो, स्क्वायर रूट, कितना आ जाएगा दस बटे तीन।
ठीक है, दस बटे तीन। देखो दस बटे तीन और दस बटे तीन का गुणा करेंगे तो क्या आएगा, ये हो गया आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट और ये हो गया टाइम। अब पूछा क्या है ब्याज की दर, तो ब्याज की दर इसको निकाल लो भाई। तो दस को तीन से डिवाइड करेंगे, कितनी बार जाएगा, तीन बार, एक बचेगा और तीन से एक बटे तीन परसेंट क्या हो जाएगा आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा, रेट ऑफ इंटरेस्ट। ठीक, तो आई होप आपको ये सारी चीजें क्लियर हो गई होगी। ठीक है, किसी को कोई डाउट नहीं होगा। क्लियर है ना, बोलो क्लियर है। चलिए अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया, ये भी अच्छा क्वेश्चन है। ये देखो अब एग्जाम में जो आपसे ना इससे एक ही क्वेश्चन पूछेगा मैंने, मगर इसमें क्वेश्चन कितने लिखे, राशि, या तो राशि पूछेगा एक क्वेश्चन, या तो ब्याज की दर पूछेगा, या तो दो साल दो साल में मिश्रधन पूछेगा, या फिर बीस वर्ष में मिश्रधन पूछेगा, या फिर क्या पूछेगा आपसे मिश्रधन नौ सौ रुपये कितने साल में होगा। मगर मैंने कितने क्वेश्चन लिए, पांच, तो ये एक क्वेश्चन पांच क्वेश्चन के बराबर है। ये सब कुछ सेम रहेगा, बस लास्ट लाइन चेंज करेगा। किसी में पूछेगा ब्याज की दर, किसी में पूछेगा मिश्रधन, किसी में पूछेगा। तो जो कंप्लीट रिवीजन की मैंने बात किया था आपसे कि आपका इस टॉपिक का कंप्लीट रिवीजन होगा, तो इसको आप एक क्वेश्चन कंसिडर मत करना, ये पांच क्वेश्चन के बराबर है और इसमें सारे डाउट आपके एक साथ क्लियर हो जाएंगे। इस टाइप के क्वेश्चन में हमें क्या करना है, इजीली हम कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करें। वह एक धनराशि साधारण ब्याज पर तीन साल में 690 और सात साल में कितनी हो जाती है, तो 910 हो जाती है। देखो कोई प्रिंसिपल था वो तीन साल में और सात साल में, तो तीन साल में कितना हो गया है, तो तीन साल में हो गया है 690 और सात साल में कितना हो गया है 910। अरे ये 910 नहीं होगा, ये 810 होगा, ठीक है, इसको सुधार लेना, इसको सही कर लेना, इसका मैं चेंज करके लिख देता हूँ इसको, एक सेकेंड, अरे पूरे इरेज कर दिया, इसको 810 कर लेना, ठीक है, 810, ठीक। चलिए अब कर लेते हैं इसे सॉल्व। टाइपिंग एरर हो गई है थोड़ी सी, थोड़ी सी मतलब थोड़ी ही हुई है, थोड़ी सी क्या होती है। देखो ध्यान से क्या बोला क्वेश्चन में, तो क्वेश्चन में बोला है कि एक धनराशि यानी प्रिंसिपल, प्रिंसिपल है, प्रिंसिपल देखो ध्यान से, प्रिंसिपल तीन साल में और कितने साल में, सात साल में। तो देखो तीन साल में प्रिंसिपल कितना हो जाता है 690 और सात साल में कितना हो जाता है 810, ठीक है। अब simple interest में तो प्रिंसिपल हर साल सेम मिलता है, जो एक साल मिलेगा अगले साल भी उतना ही मिलेगा, है ना, अगले साल भी उतना ही मिलेगा। तो देखो भाई, तो इसका डिफरेंस कितना है, इसमें कितने साल के बाद है, कितना है, चार साल के बाद कितना मिला है, चार साल का इंटरेस्ट ऐड किया है तीन साल में, तो कितना आएगा, सात साल का इंटरेस्ट आ जाएगा।
चार साल का इंटरेस्ट ऐड किया है और कितना आ जाएगा, सात साल का इंटरेस्ट आ जाएगा। तो चार साल में देखो कितना इंटरेस्ट ऐड किया है, तो अब इसको माइनस कर दो, जीरो आ जाएगा, ग्यारह में से नौ गया दो आ जाएगा, और आठ में से छः गया कितना आ जाएगा एक, सॉरी सात में से एक गया कितना आएगा एक आ जाएगा। तो चार साल में इंटरेस्ट कितना मिला है एक सौ बीस। अब आपको निकालना है एक साल का इंटरेस्ट, क्योंकि हर साल इंटरेस्ट क्या होता है सेम होता है। तो एक साल का कितना हो जाएगा तीस हो जाएगा, कितना हो जाएगा तीस हो जाएगा, ठीक है। तो एक साल का इंटरेस्ट हो गया तीस, ठीक। अब हमें सबसे पहले निकालना है प्रिंसिपल। तो देखो ध्यान से समझते हुए चलना है ना, एक एक क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो पहले निकालना है प्रिंसिपल। अब 690 में तीन साल का इंटरेस्ट ऐड है, तीन साल का इंटरेस्ट अगर हम माइनस कर दे तो क्या बचेगा, ओनली प्रिंसिपल बचेगा। क्या बचेगा, प्रिंसिपल। तो माइनस कर दो भाई, एक साल का तीस है, तीन साल का कितना हो जाएगा नब्बे, नब्बे माइनस कर दिया, प्रिंसिपल कितना आ जाएगा छह सौ, ठीक है। पहला क्वेश्चन सॉल्व हो गया। दूसरा क्वेश्चन क्या पूछा है, रेट ऑफ इंटरेस्ट। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट देख लो भाई, प्रिंसिपल आ गया है तो रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होता है, rate of interest upon principal into hundred होता है। तो बस तीस बटे छः सौ इंटू हंड्रेड, दो जीरो से दो जीरो, और ये कटेगा कितनी बार, पांच बार, तो कितना आ जाएगा पांच परसेंट। कितना आ जाएगा पांच परसेंट आ जाएगा। कितना आ जाएगा पांच परसेंट, ठीक है। या फिर सिंपल देखो, इसके दस परसेंट की वैल्यू कितनी है, इसके दस परसेंट की वैल्यू छः साठ है, तो तीस कितना होगा, साठ का आधा, यानी कितना हो जाएगा डायरेक्ट पांच परसेंट हो जाएगा। कितना हो जाएगा पांच परसेंट। ऐसा भी कर सकते थे डायरेक्ट। तो सेकंड क्वेश्चन भी सॉल्व हो गया है, है ना, ठीक है। अब तीसरा क्वेश्चन देखते हैं। तीसरा पूछा है बीस वर्ष में मिश्रण। तो देखो भाई, प्रिंसिपल प्लस प्रिंसिपल प्लस बीस साल का इंटरेस्ट, एक साल का कितना है तीस, प्रिंसिपल है छह सौ प्लस बीस साल का इंटरेस्ट, बीस इंटू एक साल का कितना है तीस, तो छह सौ और छह सौ कितना हो जाएगा बारह सौ। तो बारह सौ क्या हो जाएगा इसका तीसरा क्वेश्चन, बारह सौ क्या हो जाएगा इसका तीसरा क्वेश्चन हो जाएगा, ठीक है ना। बारह सौ क्या हो जाएगा तीसरा क्वेश्चन हो जाएगा। अब लास्ट क्वेश्चन बचा है, कौन सा क्वेश्चन बचा है, लास्ट क्वेश्चन। लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। लास्ट क्वेश्चन बोला है कि नौ सौ रुपए कितने साल में हो जाएंगे। तो देखो ध्यान से देखना, नौ सौ रुपए कितने साल में हो जाएंगे। तो नौ सौ रुपये, नौ सौ में क्या होना चाहिए, प्रिंसिपल छः सौ हो जाएगा और तीन सौ क्या मिलेगा इंटरेस्ट। एक साल में इंटरेस्ट कितना मिलता है तीस, तो तीस तीन सौ को डिवाइड कर दो, कितना आ जाएगा दस साल। तो एक साल में तीस मिलेगा, दस साल में कितना मिलेगा इंटरेस्ट, तो दस साल में इंटरेस्ट मिलेगा तीन सौ। तो इसका आंसर कितना हो जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा दस साल। कितना हो जाएगा टेन ईयर, ठीक है, टेन ईयर हो जाएगा। बताओ तो सारी चीज़ क्लियर हो गई आपको, सारी चीज़ समझ में आ गई होगी। एक एक चीज़ मैंने सारी चीज़ें आपको डिस्कस कर ली है, है ना। देखो पहले क्वेश्चन का आंसर ये वाला हो जाएगा, इसका इंक चेंज करके बता देता हूँ मैं ताकि आप स्क्रीनशॉट ले लो अच्छे से। पहले क्वेश्चन का आंसर ये, सेकंड क्वेश्चन का आंसर ये हो गया पाँच परसेंट, थर्ड क्वेश्चन का आंसर ये हो गया, फोर चार ही क्वेश्चन थे ना, और फोर्थ क्वेश्चन का आंसर ये हो गया दस साल, ठीक है ना। चलिए वेरी गुड, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो हमने पांच क्वेश्चन कर ली है बहुत इजीली और बहुत जल्दी।
चलिए भाई अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोला है बताइए जल्दी फटाफट, क्या होगा इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला है कि दस प्रतिशत प्रतिवर्ष साधारण ब्याज की दर पर कितने साल में कोई धनराशि खुद का तीन गुना हो जाती है? किससे? साधारण ब्याज से। तो देखो भाई ये वाला क्वेश्चन पूछता है, एक तो साधारण ब्याज से भी पूछता है और चक्रवृद्धि ब्याज से भी पूछता है। तो आपको देखना है कि हमेशा प्रिंसिपल अपने आप में कितना होगा, हंड्रेड परसेंट होगा। कितना होगा? हंड्रेड परसेंट होगा, ठीक है। हमेशा प्रिंसिपल अपने आप में कितना परसेंट होगा, हंड्रेड परसेंट होगा, ठीक है। तो अब करना क्या है, अब आपको देखना है कि कोई वैल्यू खुद का तीन गुना हो गई। तीन गुना मतलब कि हंड्रेड परसेंट था, तीन सौ परसेंट हो गया। कितना परसेंट हो गया है? तीन सौ परसेंट। कितने साल में हुआ है? तो ये हुआ है तीन साल में, तीन साल में हुआ है। तो अब देखो प्रिंसिपल इनिशियल में यानी शुरुआत में कितना था, हंड्रेड परसेंट। कितना था? हंड्रेड परसेंट। अब हंड्रेड परसेंट से तीन सौ परसेंट हुआ है, मतलब कि कितना ऐड हुआ है, तो दो सौ परसेंट ऐड हुआ है। कितना हुआ है? दो सौ परसेंट। तो तीन साल में जो हमें इंटरेस्ट मिला है वो कितना मिला है, दो सौ परसेंट, ठीक है। कितना मिला है? दो सौ परसेंट मिला है। क्वेश्चन चेंज हो गया क्या? एक सेकेंड, एक सेकेंड, ठीक है। तीन साल में कितना मिला है? दो सौ परसेंट मिला है। तो अब आपको क्या बताना है कि दस परसेंट, अरे सॉरी सॉरी क्वेश्चन मैंने रीड करने में थोड़ी गलती कर दी है, एक बार फिर से क्वेश्चन बता देता हूँ। क्वेश्चन में पूछा गया कि दस प्रतिशत साधारण ब्याज की दर से कोई धनराशि, दस प्रतिशत साधारण ब्याज की दर से कोई धनराशि खुद का कितने गुना हो जाएगी। तो देखो सौ परसेंट था, कितना हो जाएगा, तीन गुना करने के लिए तीन सौ परसेंट हो जाएगा, ठीक है, तीन सौ परसेंट। अब तीन सौ परसेंट में कितना ऐड होगा, दो सौ परसेंट होगा। कितना ऐड होगा, दो सौ परसेंट। तो आपको दो सौ परसेंट इंटरेस्ट चाहिए। इंटरेस्ट कितना चाहिए, दो सौ परसेंट इंटरेस्ट चाहिए, क्योंकि इनिशियल में कितना था हंड्रेड और कितना हो गया तीन सौ, दो सौ परसेंट चाहिए। तो देखो भाई एक साल में हमें कितना इंटरेस्ट मिलेगा, दस परसेंट। तो अगर एक साल में दस परसेंट मिलेगा, मगर हमें चाहिए कितना, हमें चाहिए दो सौ परसेंट। कितना चाहिए, दो सौ परसेंट। कितने गुना है इसका, बीस गुना। तो इसका भी करेंगे क्या, बीस गुना। तो बीस गुना कितना हो जाएगा, बीस साल। कितना हो जाएगा, बीस साल, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर होगा क्या हो जाएगा, बीस साल हो जाएगा। सौ था, तीन गुना किया, दो सौ परसेंट इंटरेस्ट मिला। एक बार सुन लो, तीन सौ हुआ, दो सौ परसेंट इंटरेस्ट मिला है, ठीक है। अब करना क्या है, तो I hope सभी को लास्ट क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अब हम करेंगे आगे का क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। तो इसी कॉन्सेप्ट पर आपका अगला क्वेश्चन भी आने वाला है। अगले क्वेश्चन को आपको करना क्या है, वीडियो को पॉज करके पहले क्वेश्चन को खुद सॉल्व करना, उसके बाद ही मेरा एक्सप्लेनेशन देखना, ठीक है। चलिए देख लेते हैं अगले क्वेश्चन को। तो अगले क्वेश्चन में क्या बोला है कि साधारण ब्याज से कोई धनराशि आठ साल में खुद का दो गुना हो जाती है, है ना। तो ध्यान से समझना है इस क्वेश्चन को, इंक चेंज कर लेता हूं मैं कि कोई धनराशि पहले हमेशा हंड्रेड परसेंट रहेगी और आठ साल में, कितने साल में, आठ साल में कितनी हो गई है, तो आठ साल में दो गुना हो गई है, मतलब कितनी हो गई, दो सौ परसेंट हो गई। तो इसमें जो ऐड हुआ है कितना हुआ है, सौ में सौ ऐड करेंगे कितना आएगा, तभी दो सौ परसेंट आएगा। मतलब कि आठ साल में जो इंटरेस्ट मिला है वो कितना मिला है, हंड्रेड परसेंट मिला है, ठीक है। अब क्या हो रहा है, कितने साल में खुद का तीन गुना हो जाएगी, तीन गुना करना है, आठ साल में कितना मिला है, सौ परसेंट, ठीक है, तीन गुना करना पड़ेगा। तो सौ से हमें क्या करना है, तीन गुना यानी तीन सौ परसेंट करना है। तो कितना परसेंट ऐड करना पड़ेगा, दो सौ परसेंट, कितना, दो सौ परसेंट। अगर सौ साल में सौ परसेंट इंटरेस्ट मिलता है, अब इंटरेस्ट कितना चाहिए हमें, दो सौ परसेंट इंटरेस्ट चाहिए, कितना चाहिए, दो सौ परसेंट। तो दो सौ परसेंट इंटरेस्ट कितना आ जाएगा, सोलह साल में आ जाएगा। कितने साल में आएगा, सोलह साल में। तो जिसका राइट आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, क्या होगा इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, तो हम फिर चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन में। तो जब भी simple interest की बात होगी तो इसमें ध्यान रखना है कि कितना ऐड हुआ है, इस पे ध्यान रखना है। क्या ध्यान रखना है, कितना ऐड हुआ है, ठीक है, इस चीज को देखना है। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा। अब करेंगे कुछ compound interest के क्वेश्चन सॉल्व। compound interest का हमने बेसिक स्टार्टिंग में सीख लिया था, अब देखेंगे कि compound interest हम कैसे निकालेंगे। तो compound interest कैसे निकालेंगे ध्यान से देखना है। बोला गया है कि दस हजार रुपए की धनराशि बीस प्रतिशत की वार्षिक दर से दो वर्ष के लिए छमाही में चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात कीजिए। अभी क्या निकालना है आपको, सॉरी compound interest निकालना है, बट ये क्या है आपका सिक्स मंथली है। क्या है, सिक्स मंथली हिसाब से निकालना है। और क्या निकालना है, compound interest. तो देखो अगर हम एक साल की बात करेंगे तो एक साल में रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना होगा, बीस परसेंट, है ना। अगर सिक्स मंथली बात करेंगे तो छह महीने का, छह महीने का कितना हो जाएगा, दस परसेंट होगा। कितना हो जाएगा, दस परसेंट, ठीक है। तो अब देखो दो साल में छह महीने कितनी बार आएंगे, तो दो साल में छह महीने आएंगे चार बार, यानी जो टाइम हो जाएगा आपको कितनी बार करना, कितना बार काउंट करना है, दस दस परसेंट, तो चार बार काउंट करना है। कितनी बार करना है, चार बार, यानी टाइम किसके बराबर हो जाएगा, चार साल के बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो बस सिंपल था कि एक साल का बीस परसेंट, छह महीने का दस परसेंट हो जाएगा, चार साल, और दो साल में छह महीने चार बार आएंगे, यानी चार बार आपको छह छह महीने का इंटरेस्ट काउंट करना है, ठीक है। चलो तो देखो तो क्या करेंगे, सीधा डायरेक्ट प्रिंसिपल हमें दिया है दस हजार, ठीक है, इंटू कितना हो जाएगा, इंटू ग्यारह बटे दस इंटू ग्यारह बटे दस इंटू कितना हो जाएगा, ग्यारह बटे दस इंटू ग्यारह बटे दस, ठीक है। चार बार लेना, एक दो तीन चार बार, चार बार काउंट करना था, एक दो तीन चार, ठीक है। इसको डिवाइड कर देंगे चार से। अब ग्यारह का मल्टीपल कर लो भाई, ग्यारह का, तो ग्यारह से ग्यारह का मल्टीप्लाई करेंगे कितना आ जाएगा, तेरह इकतीस और तेरह इकतीस तीन, ग्यारह का क्यूब कितना होता है, तेरह इकतीस होता है, और तेरह को ग्यारह से मल्टीप्लाई करेंगे, पहले आएगा एक, फिर आएगा चार, फिर आएगा छह, फिर आएगा चार, फिर आएगा एक, ये क्या आया है, तो आप कहेंगे अमाउंट आया है, मगर हमें निकालना क्या है, तो हमें निकालना चक्रवृद्धि ब्याज। तो अमाउंट में से हम प्रिंसिपल माइनस करेंगे और प्रिंसिपल है कितना आपका टेन थाउजेंड, यानी कि जो आपका राइट आंसर होगा वो कितना हो जाएगा four thousand six hundred forty one. ये क्या हो जाएगा आपका compound interest हो जाएगा। ठीक है, अब ये एक ही तरीका नहीं है निकालने का, दूसरा तरीका क्या है, आप रेशियो का भी यूज कर सकते हैं या फिर परसेंटेज का भी यूज कर सकते हैं। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, तो मैं बताता हूँ कि रेशियो से कैसे निकालना है और परसेंटेज से कैसे निकालना है। तो इसका दूसरा मेथड देख लेते हैं, इसका दूसरा मेथड क्या हो सकता है। तो दूसरा मेथड जो है, दूसरे मेथड की बात करेंगे तो इसमें हम रेशियो का यूज़ भी कर सकते हैं। रेशियो का यूज़ करके बता देता हूँ कि छः माही है, रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको पता है, अभी बताया था मैंने थोड़ी देर पहले कि रेट ऑफ इंटरेस्ट जो होगा इसका वो कितना हो जाएगा दस परसेंट। अब टाइम दो साल है, छः माही करना है तो दो साल में सिक्स मंथली छः महीने कितनी बार आएंगे, चार बार, तो दस परसेंट, दस परसेंट और क्या हो जाएगा दस परसेंट, दस परसेंट और दस percent A plus B plus A into B upon hundred से इसको यूज करेंगे कितना आ जाएगा इक्कीस परसेंट, दस परसेंट और दस परसेंट इसमें भी कितना आएगा इक्कीस परसेंट। फिर इन दोनों में लगाना है ए प्लस बी और A plus A into B upon hundred, तो इक्कीस प्लस इक्कीस कितना हो जाएगा बयालीस प्लस इक्कीस का स्क्वायर, इक्कीस इंटू इक्कीस और सौ से डिवाइड करेंगे फोर पॉइंट फोर वन आ जाएगा, कितना आ जाएगा तो ये आ जाएगा forty six point four one percent आ जाएगा। ठीक है, अब ये दस हजार का इतना परसेंट आप निकालोगे तो कितना आ जाएगा आपका चार हजार छह सौ इकतालीस आ जाएगा डायरेक्ट। ठीक है, इस मेथड का भी यूज हम कर सकते हैं इस क्वेश्चन में। चलिए ठीक है, क्लियर हो गया है। चलिए अब आगे देख लेते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा फटाफट। अगली पिछले क्वेश्चन जैसा ही है, सेम क्वेश्चन। बोला क्या है, बीस प्रतिशत की दर से नौ महीने के लिए, नौ महीने का सोलह हजार रुपये प्रिंसिपल हो गया, तीन माही यानी क्वार्टरली क्या निकालना है आपको, इंटरेस्ट निकालना है। अगर बारह महीने का रेट ऑफ इंटरेस्ट बीस परसेंट है तो तीन महीने का मतलब तीन से डिवाइड करेंगे बारह को, तो तीन से डिवाइड कर दिया कितना आ जाएगा इसका पाँच परसेंट आ जाएगा, कितना आ जाएगा पाँच परसेंट, तीन से नहीं चार से डिवाइड किया कितना आ जाएगा पाँच परसेंट। अब नौ महीने में तीन महीने कितने बार आएंगे, तीन बार, यानी टाइम जो होगा तीन साल के बराबर होगा। तीन बार आपको काउंट करना है तीन तीन महीने का। पाँच परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू कितनी है, तो पाँच परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू इक्कीस बटे बीस, मतलब इक्कीस बटे बीस नहीं है, एक बटे बीस है, बीस पर एक इंटरेस्ट जुड़ेगा कितना हो जाएगा इक्कीस। तो सोलह हजार इंटू इक्कीस बटे बीस इंटू इक्कीस बटे बीस इंटू कितना हो जाएगा इक्कीस बटे बीस हो जाएगा। ठीक है, यही होगा, इसी से निकाल सकते हैं। ये हो गया पहला मेथड। दूसरा मेथड क्या है, दूसरा मेथड है इक्कीस बटे बीस डायरेक्ट रेशियो से ले लेंगे, इक्कीस बटे बीस तीन बार लेना है, इक्कीस बटे बीस कितना हो जाएगा ये नौ हज़ार दो सौ इकसठ हो गया तुम्हारा अमाउंट, और आठ हज़ार क्या हो जाएगा तुम्हारा प्रिंसिपल हो जाएगा। आठ हज़ार की वैल्यू कितनी है सोलह हज़ार, प्रिंसिपल कितना है, और एक की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एक की वैल्यू दो हो जाएगी, और इसमें से माइनस करेंगे, ये तो अमाउंट है, अमाउंट में से हम प्रिंसिपल को माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा डायरेक्ट, तो नौ हज़ार दो सौ इकसठ में से आठ हज़ार माइनस करेंगे तो क्या आएगा डायरेक्ट compound interest. तो माइनस करने पर कितना आ जाएगा बारह सौ इकसठ, और बारह सौ इकसठ एक रेशियो की वैल्यू है कितनी दो है, तो बारह सौ इकसठ इंटू दो रेशियो की वैल्यू मल्टीप्लाई करेंगे कितना जाएगा पच्चीस सौ बाईस। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा पच्चीस सौ बाईस होगा। ठीक है, तो मैं आपको क्या कर रहा हूँ सारे मेथड बता रहा हूँ कि कौन कौन से मेथड इस क्वेश्चन में लग सकते हैं और आपको कौन कौन से मेथड का यूज करना है। ठीक, अब आगे देखते हैं आगे क्या करना है। तो आगे हम करेंगे इसमें तीसरा मेथड भी देख लेते हैं भाई। तीसरा मेथड क्या है, डायरेक्ट परसेंटेज से डील करना है। क्या है परसेंटेज। तीसरा मेथड भी आपको बता देता हूँ कि डायरेक्ट परसेंटेज से हम इसे कैसे डील्स कर सकते हैं। तो देखो परसेंटेज से कैसे डील करना है। वैल्यू कितनी है सोलह हजार, हर साल कितना देना है पाँच परसेंट बढ़ा बढ़ा के, ठीक है पाँच परसेंट, और कितने बार के लिए तीन साल के लिए, बराबर तीन बार के लिए। तो अगर सोलह हजार के दस परसेंट की बात करेंगे कितना हो जाएगा सोलह सौ, पाँच परसेंट कितना हो जाएगा आठ सौ। तो पहले बार पहली तीन महीने में इंटरेस्ट कितना मिलेगा आठ सौ मिलेगा। अगले महीने में क्या मिलेगा इसका भी पाँच परसेंट मिल जा बढ़ जाएगा, आठ सौ तो मिलेगा ही मिलेगा। अब इसका दस परसेंट कितना है अस्सी, पाँच परसेंट कितना हो जाएगा चालीस, तो कितना मिलेगा आठ सौ प्लस चालीस, आठ सौ चालीस मिलेगा दूसरी बार में, दूसरे तीन महीने में। तीसरे तीन महीने में आठ सौ चालीस तो मिलेगा ही मिलेगा। अब उस पर भी क्या मिलेगा पाँच परसेंट एक्स्ट्रा, आठ सौ चालीस प्लस दस परसेंट की वैल्यू चौरासी, पाँच परसेंट की वैल्यू बयालीस, तो कितना हो जाएगा आठ सौ बयासी हो जाएगा। कितना हो जाएगा आठ सौ बयासी। ठीक है, तीनों को ऐड कर देंगे, तीनों को ऐड करने पर कितना आ जाएगा पच्चीस सौ बाईस। तो यानी कि आपका जो राइट आंसर होगा फिर से कितना आ गया पच्चीस सौ बाईस आ गया है। ठीक है, तो इस तरीके से भी क्या कर सकते हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, चलिए अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया है, बोला क्या है बीस प्रतिशत प्रतिवर्ष की दर पर नौ महीने के लिए सोलह हजार रुपए की धनराशि पर तिमाही चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात कीजिए। तो देखो ध्यान से समझना, ये तो हो गया क्वेश्चन। नेक्स्ट वाला, यदि चक्रवृद्धि ब्याज की दर से दो साल में कोई राशि खुद का तीन गुना हो जाती है। तो देखो simple interest में मैंने आपको बताया था कि कितना ऐड हुआ है वो हमें चेक करना है। क्या चेक करना है, कितना ऐड हुआ है। बट compound interest में नहीं क्या होता है, जितने गुना जितने साल में होगा उतना ही मल्टीपल हमेशा चलते जाएगा प्रेजेंट वाली वैल्यू पे। अब बोल क्या रहा है कि कोई वैल्यू दो साल में कितने गुना हो जाती है, तीन गुना हो जाती है। तो प्रिंसिपल रहा होगा पी, दो साल में कितने हो गया है तो दो साल में तीन गुना यानी हो जाएगा थ्री पी। फिर अगले दो साल में क्या होगा, फिर से तीन गुना हो जाएगा, और प्रेजेंट में वैल्यू कितनी है थ्री पी, इसका तीन गुना कितना हो जाएगा नाइन पी हो जाएगा। फिर अगले दो साल में क्या होगा, फिर से तीन गुना कितना हो जाएगा ट्वेंटी सेवन पी। तो ऐसा ही चलते जाएगा, ठीक है, ऐसा ही चलते जाएगा।
अब पूछ क्या रहा है एग्जामिनर, एग्जामिनर पूछ रहा है कि नौ गुना कितने साल में होगा। अगर दो साल में तीन गुना हुआ है नौ साल, तो नौ गुना कितने साल में हो जाएगा, दो प्लस दो, यानी कितने साल में, चार साल में वैल्यू क्या हो जाएगी, नौ गुना हो जाएगी। कितने गुना हो जाएगी, नौ गुना। ठीक है, चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया है, बताइए इसका आंसर क्या होगा फटाफट। क्या बोल रहा है, चार वर्ष में तीन गुना हो जाती है, तो प्रिंसिपल चार साल में कितने गुना हो गया है, तीन गुना। पूछ रहा है कि इक्यासी गुना कितने साल में होगा, तो अलग कर लो भाई इक्यासी गुना। तो देखो चार साल में कितने गुना हुआ, तीन गुना। अगला तीन गुना कितने साल में होगा, अगले चार साल में होगा। ठीक है, अगले चार साल में फिर से तीन गुना कितना हो गया, नाइन पी। फिर अगला तीन गुना कितने साल में होगा, फिर से चार साल में होंगे। ठीक है, फिर अगला तीन गुना फिर से चार साल इसमें ऐड कर देंगे। ठीक है, अगले चार साल में फिर ट्वेंटी सेवन पी, फिर अगले चार साल में कितना हो जाएगा, तो एट्टी वन पी। तो देखो तीन तिया नौ, नौ तीन सत्ताईस, सत्ताईस तिया इक्यासी, इक्यासी गुना कर दिया। और टाइम कितना लगा, चार प्लस चार प्लस चार प्लस चार, कितना हो जाएगा, सोलह साल। तो ध्यान रखना है ईयर में ऐड होता है और मल्टीपल प्रिंसिपल अमाउंट, अमाउंट क्या होगा, गुणा में चला जाएगा, इसमें चलेगा गुणा में। ठीक है, तो आपको हमेशा कंफ्यूजन नहीं रहेगा। तो अगर ऊपर वाले से करना है ऊपर वाले से कर लो, नीचे वाले से करना है नीचे वाले से कर लो। ठीक है, दोनों से आंसर आपका सही ही आएगा एग्जाम में। चलिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, आंसर कर रहे हैं ना आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया है, नेक्स्ट क्वेश्चन बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोला है, चक्रवृद्धि ब्याज पर चार वर्ष में एक धनराशि चार गुना हो जाती है। ठीक है, तो इंग्लिश में एक मिनट देख लेते हैं इसको। क्या बोला, a sum of money becomes four times of itself in seven year. तो इसको सेवन ईयर, सेवन, चार साल को कितना कर लो, सात साल कर लो, कितना साल लो, सात साल। ठीक है, तो कोई धनराशि, कोई धनराशि क्या हो रहा है, चार गुना हो रही है, कितने साल में, तो सात साल में कितने गुना हो गई है, चार गुना हो गई है। चार गुना मतलब कैसे होगी, दो इंटू दो होंगी, दो इंटू दो गुना हुई है कितने साल में, सात साल में। तो दो गुना कितनी होगी, साढ़े तीन साल में, प्लस फिर दो गुना कितने साल में होगी, साढ़े तीन साल में। ठीक है, फिर क्या बोला इसको आठ गुना करना है, तो अगला फिर दो से गुना करेंगे, क्या करेंगे, और दो से गुना करेंगे, दो दूनी चार, चार दूनी आठ। तो फिर अगला दो गुना जो होगा वो क्या होगा, आने वाले तीन साल में हो जाएगा। कितने साल में होगा, आने वाले तीन साल। तो टोटल कितने साल हो गए, टोटल हो गए साढ़े तीन, साढ़े तीन और साढ़े तीन, कितना हो जाएगा, दस दशमलव पाँच ईयर। तो राशि सात साल में अगर चार गुना होती है तो साढ़े दस साल में क्या होगा, वो आपका आठ गुना हो जाएगी। ठीक है, इस तरीके से इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है तो हमेशा एग्जाम में क्वेश्चन गलत नहीं होगा। ठीक है, यही इसका क्या है, बेस्ट वे है क्वेश्चन को करने का।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया है, वीडियो को पॉज कीजिए, क्वेश्चन को खुद सॉल्व कीजिए और बताइए इसका आंसर क्या होगा। एक धनराशि किसी वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से दो वर्षों में स्वयं का कितना हो जाती है, इतने गुना हो जाती है। अब देखो दो वर्ष में आपको बताया था दो गुना दो गुना दो गुना चलता है, तो हमेशा ध्यान रखना चक्रवृद्धि ब्याज और प्रिंसिपल। अगर दो वर्ष की बात करेंगे, दो वर्ष से हमें एक वर्ष में आना है, दो वर्ष में कितने वर्ष में आना है, एक वर्ष में, तो उसका स्क्वायर रूट करेंगे। क्या करेंगे, स्क्वायर रूट। अगर तीन साल से एक वर्ष में आना है चक्रवृद्धि ब्याज से, तो क्या करेंगे, उसका क्यूब रूट करेंगे। क्या करेंगे, क्यूब रूट। तो दिया कितना है, एक सौ चौवालीस दिया है। दो साल से हमें एक साल में आना है, क्या करेंगे, स्क्वायर रूट। अगर आ, तीन साल का दिया रहता तब क्या करते हैं, क्यूब रूट करते हैं चक्रवृद्धि ब्याज से। तो एक साल कर लो, एक साल का कितना आ जाएगा, वन पॉइंट टू आ जाएगा। कितना आ जाएगा, one point two, one point two हो जाएगा एक साल में ब्याज, मतलब वन पॉइंट टू टाइम्स हो जाएगा प्रिंसिपल का। वन पॉइंट टू टाइम्स मैंने पॉइंट हटा दिया, दस से डिवाइड किया, मतलब प्रिंसिपल कितना रहेगा दस, अमाउंट कितना रहेगा बारह, तो इंटरेस्ट कितने का मिला, दो का, कितने के ऊपर, दस के ऊपर, और इंटू हंड्रेड। यही क्या होगा आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट। हमेशा जो इंटरेस्ट है वो किससे कंपेयर करेंगे हम, प्रिंसिपल से कंपेयर करेंगे। किससे कंपेयर करेंगे, प्रिंसिपल से। इंटू हंड्रेड, जीरो से जीरो कट गया, ये कितना आ जाएगा आपका बीस परसेंट। कितना आ जाएगा, बीस परसेंट। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, option number D is the right answer. ठीक है, तो ध्यान रखना है, क्या बोला मैंने, अगर दो साल की बात होगी, अमाउंट को एक साल में कन्वर्ट करना है तो क्या करेंगे, क्यूब रूट करेंगे, और तीन साल की बात होगी तो क्या करोगे आप, क्यूब रूट कर देना। क्या कर देना, क्यूब रूट। ठीक है, नोट करके लिख लेना इसको। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया है, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। क्या बोला है, वह मूलधन ज्ञात कीजिए। क्या बोला है, वह मूलधन ज्ञात कीजिए जो प्रतिवर्ष पांच प्रतिशत की दर से दूसरे वर्ष में चार सौ बीस हो गया। तो देखो एक साल हो गया और क्या हो गया, दो साल हो गया। अभी हमने स्टार्टिंग में क्वेश्चन किया था जिसमें पाँच पाँच परसेंट बढ़ा रहे थे। ठीक है, तो यहाँ पर जो भी इंटरेस्ट मिला होगा उसका पाँच परसेंट बढ़ाना होगा। पाँच परसेंट मतलब कितना हो जाएगा, एक बटे बीस, यानी वैल्यू बीस थी, बीस पर एक बढ़ेगा, बढ़कर कितनी हो जाएगी, इक्कीस बटे बीस करेंगे तो बढ़ जाएगी वैल्यू। और इक्कीस बटे बीस करने पर कितना आया, चार सौ बीस आया। कितना आया, चार सौ बीस। ठीक है, तो हमें किसकी वैल्यू निकालना है, हमें तो इसकी वैल्यू निकालना है, तो सॉल्व कर लो भाई इसको। इक्कीस से कटेगा कितनी बार, इक्कीस से कटेगा दो बार, बीस आ गया, ये बीस का मल्टीप्लाई इसमें हो जाएगा, तो इसकी जो वैल्यू हो जाएगी, इसकी वैल्यू कितनी आ गई, चार सौ। कितनी आ गई, चार सौ। तो एक साल में जो ब्याज मिला है कितना मिला है, चार सौ। और किसका मिलेगा ब्याज, तो ब्याज मिलेगा प्रिंसिपल का, प्रिंसिपल का पांच परसेंट मिलेगा। अब प्रिंसिपल का पांच परसेंट क्या मिलेगा, एक साल का ब्याज मिलेगा, और प्रिंसिपल का पांच परसेंट और एक साल का ब्याज है कितना, चार सौ है। कितना है, चार सौ। अब हमसे पूछा क्या है एग्जामिनर ने, तो हमसे पूछा है प्रिंसिपल। तो प्रिंसिपल तो हमेशा अपने आप में कितने परसेंट होगा, तो आप कहोगे हंड्रेड परसेंट होगा। कितना होगा, हंड्रेड परसेंट होगा। तो अगर पांच परसेंट की वैल्यू चार सौ है तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितनी होगी, तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, इसका बीस गुना। तो चार सौ का बीस गुना कितना हो जाएगा, आठ हजार हो जाएगा। कितना हो जाएगा, आठ हजार। कितना हो जाएगा, आठ हजार। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी होगा। क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। ठीक है।
तो आई होप सभी को समझ में ये क्वेश्चन आ गया होगा। और ये आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन था। आज के क्वेश्चन आपको लेवल अच्छा लगा होगा और सारे क्वेश्चन आपको समझ में आए होंगे। सबसे पहले हमने बेसिक डिस्कस किया था, जो भी अगर बीच में वीडियो में आया है तो सबसे पहले आप क्या करना है, स्टार्टिंग का पोर्शन देख लेना, उसी के बाद बीच का पोर्शन देखना है, ठीक है। और उसके बाद आपको पूरे क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेना है एग्जाम में जाने से पहले। आपको पता है कि अगर हम आपका एग्जाम की बात करें, इस टॉपिक से तीन दो से तीन क्वेश्चन बन रहे हैं। तो मैंने इसमें क्या करा है कि सारे कॉन्सेप्ट जितने भी होते हैं सारे टाइप के क्वेश्चन रखे ताकि आपके सारे कॉन्सेप्ट भी कवर हो जाए और साथ में क्या हो जाए, आपकी अच्छी से एक प्रैक्टिस हो जाए, ठीक है। और जो क्वेश्चंस के लेवल रखे जो एग्जाम में आ रहे हैं, आने वाले हैं, इसी टाइप के रखे हैं, ना तो एकदम ज़्यादा बहुत डिफिकल्ट ना ही एकदम ईजी, ठीक है। जैसे एग्जाम में एक्सपेक्टेड है वैसे ही क्वेश्चन रखे। तो आपको सेशन अगर अच्छे लग रहे हैं इंग्लिश के, मैथ्स के, रीजनिंग के, तो आपको करना क्या है, आपको करना कुछ नहीं है, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लेना है, जिससे क्या हो आपको ऐसे ही टाइम टाइम पर वीडियो मिल सके, ठीक है। चलिए, और सेशन कैसा लगा है वो आपको जरूर बताना है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके कि सेशन कैसा लगा है। आपको जो भी सजेशन हो, किसी टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए, वो सारी चीज़ें आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। चलिए, thank you so much guys, thank you very much.